नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime tv. आइए शुरुआत करते हैं उत्तराखंड की कुछ खास खबरों से। पूरे उत्तराखंड में पिछले अड़तालीस घंटे से हो रही भारी बारिश के चलते नैनीताल जनपद में दैवीय आपदा को लेकर सरकार राहत और बचाव कार्य में लगी हुई है। ऐसे में राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, आपदा प्रबंधन मंत्री धन सिंह रावत आज आपदा प्रभावित जिले चंपावत, अल्मोड़ा के साथ कई इलाकों का निरीक्षण किया। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि आपदा से प्रदेश को हुए नुकसान का आकलन करने को अधिकारी को निर्देश दिए गए हैं और आज वहां आपदा प्रबंधन मंत्री के साथ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं। सरकार की प्राथमिकता रेस्क्यू ऑपरेशन में लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने के साथ ही आपदा प्रभावित क्षेत्र में बंद पड़ी सड़कों को जल्द से जल्द खोलना है। तो वहीं आपदा प्रबंधन मंत्री धन सिंह रावत ने कहा कि राहत और बचाव कार्य में एस डी आर एफ, N D R F, अर्धसेना और सेना के जवान के साथ ही भारत सरकार के तीन हेलीकॉप्टर लगाए गए हैं।
और पानी का जल स्तर है वो धीरे धीरे पानी का जल स्तर भी धीरे धीरे घट रहा है, लेकिन काफ़ी नुकसान हो गया है। उसको सामान्य होते होते थोड़ा टाइम लगेगा। अभी हमारे यहाँ पहला प्रयास है कि सारे सड़क जो बंद हैं उनको खोलें, लोगों को जो जरूरी राहत है वो पहुँचाएँ और हर प्रकार से जो भी मदद हो सकती है इस समय में जो प्रभावित लोग हैं उनके लिए करें। हम सभी जो है हमारे संगठन के लोगों से भी, समाज के लोगों से भी, सभी से मैं उनका सभी का।
देश में चल रहे किसानों का आंदोलन जारी है। अल्मोड़ा में संयुक्त किसान मोर्चा के नेतृत्व में लखीमपुर खीरी के शहीद किसान व कलश यात्रा के अवसर पर स्थानीय गांधी पार्क में विभिन्न संगठनों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। सभा में बोलते हुए वक्ताओं ने केंद्र और उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की निंदा की। किसानों पर हो रहे दमन की कठोर निंदा करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री राज्य मंत्री अजय मिश्रा को बर्खास्त किए जाने और गिरफ्तारी की मांग की है। आगे कहा गया है कि मोदी सरकार ने किसानों के साथ अन्याय किया है। इसके अलावा सभा के अंत में किसान आंदोलन में शहीद किसानों के लिए दो मिनट का मौन रखकर समापन किया गया।
हम सभी मतलब उत्तराखंड परिवर्तन पार्टी एवं किसान संगठन के अन्य जो संगठन हैं उनके लोग हम आज गांधी परिसर में बैठे हुए हैं, खड़े हुए हैं, इसलिए हैं यहाँ पर क्योंकि जो लखीमपुर खीरी में जो कांड हुआ था, चार किसानों को अजय मिश्रा के उसके लड़के ने अब रौंद दिया था, उनको कुचल दिया था, और लेकिन उस पर सरकार मौन है, कुछ बोल नहीं रही है। तो जो यहाँ पर जो आप अस्थि कलश देख रहे हैं, ये उन्हीं किसानों का और उन्हीं किसानों के प्रसंग का भी है जो दिल्ली में जिन्होंने शहादत दी थी, उसका भी एक प्रकार से ये वो करता है, संकेत करता है कि उस उनका भी इसमें अस्थि कलश मान करके चलिए। तो आज हम हमारे सर अध्यक्ष जी श्री बी सी तिवारी जी इस कलश को लेकर देहरादून से आए और इस कलश को अब हम आगे को भी बढ़ाएंगे, जहाँ भी फिर इसका विसर्जन किया जाएगा।
केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, उनके पुत्र द्वारा जो कांड किया गया, जिस तरीके की विभत्स घटना को अंजाम दिया गया, उन किसानों की श्रद्धांजलि के रूप में ये कलश यात्रा है जिसमें उनकी अस्थियां हैं और तमाम देश भर में आज के दिन किसान आंदोलित है उस सवाल पर, और केंद्र की सरकार को इस बात के आह्वान के साथ फिर से ये जताना चाहते हैं कि वो तीनों कृषि कानून वापस लें, चार श्रम संहिताएं वापस लें और इस देश में जो कॉरपोरेट परस्त नीतियां हैं उसके विरोध में किसान आज के दिन पूरी तरह से लामबंद हैं और इसी आयोजन को आज यहाँ पर किया गया है एक श्रद्धांजलि के रूप में।
हुए हैं। शहीद किसानों को की जो कलश यात्रा है वो अल्मोड़ा तक पहुंची है और आज हम लोगों ने भारी बारिश के बावजूद यहाँ पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी है और ये संकल्प लिया है कि जब तक केंद्रीय मंत्री को बर्खास्त नहीं किया जाता, उन पर कार्रवाई नहीं होती, जब तक तीन काले कानून वापस नहीं होते हैं, ये लड़ाई जारी रहेगी। ये जो शहीद किसान हैं और पत्रकार जो उनके साथ हैं, इनकी बात घर घर जाएगी, हर किसान तक जाएगी। उत्तराखंड के किसानी को बचाने का भी ये संघर्ष है। हम उम्मीद करते हैं कि उत्तराखंड की जनता।
लगातार हो रही भारी बारिश अब कहर बनकर बरस रही है। अल्मोड़ा जनपद में पिछले छत्तीस घंटे से हो रही लगातार बारिश के कारण जगह जगह भूस्खलन से मकान टूटने और मार्ग अवरुद्ध होने की घटनाएं सामने आ रही हैं। बारिश के कारण जनपद में दो अलग अलग घटनाओं में मकान टूटने से तीन बच्चों की दबकर मौत हो चुकी है। वहीं एक व्यक्ति लापता तो एक महिला घायल हुए हैं। बारिश के कारण जिले के अन्य जिलों में संपर्क पूरी तरह से कट चुका है। जिले के छह से अधिक मार्ग मलबे के आने के बाद बंद हो चुके हैं। ग्रामीणों के साथ पुलिस और राजस्व विभाग की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। खबर अल्मोड़ा से है, जो बारिश कहर बनकर बरस रही है। जगह जगह भूस्खलन से मकान ध्वस्त हो चुके हैं, जिससे ग्रामीणों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बारिश के कारण जिले के अन्य जिलों से संपर्क पूरी तरह कट चुका है और जिले के छह से अधिक मार्ग मलबे में आने से बंद हो चुके हैं। ग्रामीणों के साथ पुलिस और राजस्व विभाग की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है।
सी एम पुष्कर सिंह धामी से रुद्रपुर के संजय नगर खेड़ा में स्थलीय निरीक्षण कर बारिश से हुए जल भराव की स्थिति का जायजा लिया। उन्होंने प्रभावित क्षेत्रों का हवाई निरीक्षण भी किया। मुख्यमंत्री ने प्रदेश की जनता से अपील की है कि धैर्य बनाकर रखें और उन्होंने डी एम को निर्देश दिए हैं कि प्रभावित क्षेत्रों के लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाएं और बाढ़ पीड़ित लोगों को खाने की व्यवस्था की जाए। उन्होंने कहा कि ये एक दैवीय आपदा की घड़ी है, इस परिस्थिति में सभी के सहयोग से इस आपदा से निपटा जाएगा। साथ ही सी एम ने रेस्क्यू में लगे एन डी आर एफ पुलिस के जवानों का हौसला भी बढ़ाया। बाजपुर में कुमाऊं के पहाड़ों पर भारी बरसात के चलते मैदानी क्षेत्रों में पहाड़ और गडप्पू के जंगलात में नालों के पानी ने कहर बरपाया। गंदे पानी की वजह से कई परिवारों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं शहर की मार्केट में बाढ़ के पानी ने व्यापारियों की दुकानों में घुस जाने के कारण करोड़ों की क्षति हुई है। ग्राम झारखंडी के जंगलत क्षेत्र से आने वाले नाले के पानी का बहाव इतना तेजी से आया कि तीन जगह से ग्राम सभा झारखंडी का संपर्क मार्ग नैनीताल रोड से कटा और कई घरों को नुकसान पहुंचाया। इसके साथ ही लगभग झारखंडी, जबरान, बहरैनी, हरिपुरवा, हरसान क्षेत्र में लगभग दो सौ एकड़ धान की फसल बर्बाद हो गई। बाढ़ प्रभावित इलाकों में लोग मदद की गुहार लगा रहे हैं, जबकि कुछ प्रभावित इलाकों में लोगों को मदद भी मिल रही है।
तरह से ये उत्तराखंड में आपदा आई है, जिस तरह से लोगों का आओ जाओ मार्ग सब टूट चुके हैं। ये सन इक्यासी बयासी में सुना है कि इसी टाइप का आज हमें देखने को मिला कई काफ़ी सालों बाद। जिस तरह से ऊपर कुदरत वाले की जो मार पड़ी है पब्लिक पे, आज ये देखने को मिला है हमें कि हमारा जो झारखंडी क्षेत्र है उस पर कम से कम सौ पचास घर है जिन जिनके घरों पे पानी घुस चुका है और वो बुरी तरह से तहस नहस हो चुका है, जिनकी फसलें बर्बाद हो चुकी है। धान की फसल खड़ी थी, बिल्कुल धान की फसल लेट गई है। और लोग, कुछ लोग तो ऐसे हमारे पास आ रहे हैं जि, जिनके पास एक एक डेढ़ डेढ़ एकड़ ज़मीन थी और वो फसल बिल्कुल नष्ट हो गई है। उनके खाने के लिए भी आ, कोई साधन नहीं बचा पड़ा है। लोग बहुत रो मतलब इस तरह से रो रहे हैं कि दिखाई दे रहा है कि बहुत नुकसान हुआ लोगों का, घरों में पानी घुस गया है, लोगों के पास रहने के लिए जगह नहीं है।
तो पहाड़ में ज़्यादा बारिश हुई है। ज़्यादा बारिश होने के कारण जो हमारा जनकपुर का मुख्य मार्ग है वो पूरी तरीके से कट गया है, रास्ता बंद है और ये रेवड़ा नदी कहलाई जाती है और खेतों में से निकल रहे हैं लोग, बहुत परेशान हैं। प्रशासन से हम गुजारिश करते हैं कि प्रशासन इसको जल्दी बनवाए और हमारी समस्याओं को देखे।
ये साहब कटाव ये विगत पाँच छः सालों से हो रहा है और इस साल तो ज़्यादा ही हो गया, क्योंकि ये हाथी के लिए जंगलात और वन विभाग ने सुरक्षा खाई खोद रखी थी और ये गढ़पुरा का पानी जो है सल्ट भरने से जो है ओवरफ्लो होकर के नाली में आता है और हमारे घरों में और फसल में रास्ता हमारा कट गया और हम कहीं आ जा नहीं सकते हैं। और स्कूल के बच्चे जो है स्कूल जाने से रह गए, बीमार जो है घर में पड़ा।
गढ़वाल में जिलाधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने ऋषिकेश बद्रीनाथ हाईवे का स्थलीय निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी के दिशा निर्देश पर रेखीय एन एच ए के अधिकारी और कर्मचारियों ने सड़कों पर फिर से काम शुरू किया। पहाड़ों से गिर रहे पत्थरों पर निगरानी बनाने हुए वाहनों को आवाजाही पर ध्यान देने के लिए भी कहा गया। इसके अलावा निरीक्षण के दौरान डी एम ने अलकनंदा नदी जलस्तर का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि लगातार हो रही बारिश के चलते बैराज से बढ़ती जलस्तर को मद्देनजर रखते हुए नियंत्रित रूप से छोड़ने और लगातार मॉनिटरिंग की जाने की बात कही है।
नेशनल हाईवे जो है अभी चमदार के पास में आज सुबह से ब्लॉक हो रखा था। यहाँ पे भारी मात्रा में जो है डेब्रिज आ रहे थे और मलबा भी आ रहा था। उसको देखते हुए यात्रा का जो रूट है वो बाधित हो गया था और यहाँ पर गाड़ियों को रोका गया था। बहुत मेहनत जो है अभी यहाँ के जो एन एच की टीम थी, इन्होंने सुबह से यहाँ पर सड़क को खोलने के लिए अपनी मशीनों को लगाया था। दोनों तरफ से मशीन लगाई गई थी और लगातार प्रयास करने के बाद में अभी ये यातायात के लिए खुला हुआ है और बहुत से यात्री अभी सड़क पर वेट कर रहे थे। उनसे भी बात किया तो उनके द्वारा बताया गया कि अभी यात्रा रूट खुला हुआ है और चमदार के पास जो बंद था वो खुलने के बाद से अभी यात्रा का जो रूट है वो यातायात के लिए सुचारू कर दिया गया।
हरिद्वार के गढ़मीरपुर की दिव्या बर्मन सहित उत्तराखंड के विभिन्न हिस्सों में सात हॉकी खिलाड़ियों का नेशनल चैंपियनशिप खेलने में चयन हुआ। खिलाड़ी दिव्या बर्मन का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला हॉकी खिलाड़ी वंदना कटियार उनकी आदर्श है, उन्हीं की तरह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलना चाहती हैं। वहीं कांग्रेस नेता भूप सिंह का कहना है कि हमारे क्षेत्र से दिव्या बर्मन का चैंपियनशिप खेलने में चयन हुआ है तो वो लड़की गरीब परिवार से है और नेशनल चैंपियनशिप तक आने के लिए इन्होंने काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। वहीं कांग्रेस नेता भूप सिंह ने दिव्या बर्मन को फूलों का गुलदस्ता देकर सम्मानित भी किया।
दिव्या बर्मन जो बहन है उसको बहुत बहुत बधाई। उसने एक गरीब क्षेत्र का नाम रोशन किया है। और मेरा यह कहना है, एक गुड़िया नेशनल के बाद देश विदेश में भी खेले और सात लड़की और हुई हैं। तो इस बिटिया की बड़ी बात यह है, एक गरीब परिवार से और दलित परिवार से। दलितों का हाल और गरीबों का हाल तुम्हें पता है, उसमें पैसे की भी कमी हो जाती है, खान पीन की भी, और समय नहीं मिल पाता। सबसे बड़ी इस बहन की यह है कि ये गरीब घर से बेटी है।
सर खुशी तो बहुत महसूस हो रही है, बल्कि मेरे गांव वाले भी बहुत बहुत खुश है, घर वाले भी बहुत खुश है। बाकी स्टेडियम में तो और अच्छा ही है।
हाँ जी
तो इसके बाद आपकी क्या तैयारी है?
सर, तैयारी तो अच्छी है। तैयारी अब मैं चाहती हूँ कि मैं अपना पूरा पूरा सपोर्ट पूरा।
रामनगर वन प्रभाग के कालाढूंगी रेंज में पड़ने वाला कॉर्बेट फॉल पंद्रह अक्टूबर को पर्यटकों के लिए खोला गया था। वहीं पिछले दो दिन की भारी बारिश के चलते कॉर्बेट फॉल के साथ साथ भारी मात्रा में जगह जगह भूस्खलन होने से सूचना मिली। अब रास्ते को बंद कर दिया गया है। अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया कि जब तक रेस्क्यू किया जा रही था और भूस्खलन की वजह से कई रास्ते बंद हैं। हालात में सुधार होने पर रास्तों में फिर से खोल दिया जाएगा।
ये बरसात में तीस जून को बंद हो जाता है, उसके बाद तीन महीने बाद पंद्रह अक्टूबर को खुलता है। इस बीच हमने इसको पंद्रह, सोलह, सत्रह तीन दिन खोला। चौथे दिन बारिश होने के कारण इसमें आपदा से काफ़ी भूस्खलन हो गया है। अंदर पेड़ गिर गए हैं, तमाम पुल के नीचे पेड़ टूट के फंस गए हैं। तो अग्रिम आदेशों तक कहा नहीं जा सकता कि कब खुलेगा।
ये कॉर्बेट फॉल जो है पंद्रह अक्टूबर को वन विभाग के द्वारा ये ओपन किया गया। काफ़ी टाइम से बंद था तो इससे अच्छा राजस्व भी मिल रहा था सरकार को। और अभी ये दो तीन दिन ही खुल पाया खुल पाया था। और अभी आप देख रहे हैं बहुत भारी बारिश हुई है, स्पेशली कुमाऊं रीजन में, तो इससे जो है इसको काफ़ी नुकसान भी हुआ है और कहीं ना कहीं राजस्व की हानि भी हुई है। और अगर हम अब इससे हमको ये सीखने को मिलता है, पर्यावरण की दृष्टि से हमें जो है विकास करना चाहिए, क्योंकि वन विभाग की जिम्मेदारी नहीं है कि ये जंगल को बचाना और नदी नालियों को बचाना। इसके लिए हमें स्थानीय लोगों को इसके लिए सोचना पड़ेगा और पर्यावरण के अनुकूल।
जिलाधिकारी हरिद्वार विनय शंकर पांडे तटबंधन टूटने की सूचना पर खानपुर पहुंचे। जिलाधिकारी ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र खानपुर का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान जिलाधिकारी को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में तैनात तैंतीस कर्मचारियों में से सत्ताईस कर्मचारी नदारत मिले। इतनी बड़ी संख्या में कर्मचारियों के नदारत होने को लेकर जिलाधिकारी विनय शंकर पांडे भड़क गए और उन्होंने तत्कालीन सत्ताईस कर्मचारियों के सस्पेंड करने की बात कही। जिलाधिकारी ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के रिकॉर्ड अपने कब्जे में लिए और लक्सर उप जिलाधिकारी वैभव गुप्ता को सभी के खिलाफ रिपोर्ट बनाकर भेजने के निर्देश जारी किए। अधिकारी की इतनी बड़ी कार्रवाई के स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मचा हुआ है।
मैं एक बाढ़ग्रस्त इलाके का दौरा करने गया था और लौटने के बाद मैंने कहा खानपुर सी एच सी भी रास्ते में मैं इसको चेक कर लूँ, तो यहाँ के हालात ये पाए गए कि चार डॉक्टर्स की तैनाती है, उसमें मात्र एक डॉक्टर नेहा वो उपस्थित थी और बाकी तीन डॉक्टर अनुपस्थित। कुल मिला के तैंतीस लोगों का यहाँ पर स्टाफ है इंक्लूडिंग डॉक्टर, उसमें पाँच लोग उपस्थित हैं और अट्ठाईस लोग अनुपस्थित हैं। And it is very serious matter. और मैंने भी यहाँ पर अभी मैंने यहाँ पर ए डी एम को रोक दिया है और एस डी एम को यहाँ कॉल कर लिया है। अभी इसकी और रजिस्टर मैंने खुद सीन कर लिया है। अभी वो रिपोर्ट मेरे पास आएगी, इसको मैं शासन को प्रकरण आज ही संदर्भित करूँगा और मेरी तरफ से।
लगातार हो रही मूसलाधार बरसात से जनजीवन अस्त व्यस्त है। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। वहीं गौला नदी ने भी अपना रौद्र रूप अपना लिया है। आज आपदा प्रभावित क्षेत्र का दौरा करने केंद्रीय रक्षा और पर्यटन राज्य मंत्री अजय भट्ट लालकुआं पहुंचे, जहां उन्होंने अधिकारियों के साथ गौला नदी के कार रोड इंदिरा नगर सहित कई क्षेत्रों के भूकटाव का स्थलीय निरीक्षण करते आपदा प्रभावित लोगों का हालचाल जाना। साथ ही आपदा कार्यों को लेकर अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए गए। इस दौरान केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहा कि नैनीताल जनपद के कई ग्रामीण क्षेत्रों का दौरा किया जा रहा है, जहां आपदा से प्रभावित लोगों की सहायता करते हुए राशन उपलब्ध करा दिया गया है।
नैनीताल जिले में गोला पार जो है, गोला पुल जो है वो टूटा हुआ है। भुजिया घाट में रोड बिल्कुल दरक गई है। सूर्या गांव में सारा गांव नीचे को आने लगा है और दोकड़ा है, जंतवाल गांव है और ऐसे ही आपका लमजाला है। तो इस तरह से जगह जगह मैं देख के आ रहा हूँ। अभी मैं बिंदु खत्ता में आया हूँ। बिंदु खत्ता में आप देख रहे हैं कि ये सामने बिल्कुल इधर गोला नदी है और ये जो मकान किनारे के थे लोग तोड़ रहे हैं मकानों को, ईंट मिल जाए या उसका कोई चीज़ें बच जाए ताकि वो कहीं और जगह मकान लगाएंगे। तो बहुत दुख हो रहा है ये सारे सीन को देखकर। ऐसा रौद्र रूप गौला का पहली बार देखने को मिला है। कई सालों के बाद लोग कहते हैं कि इस तरह से गौला आई है। एक किलोमीटर पीछे तक जहां मकान थे वहां तक आज सारे मकानों को गौला ले जा रही है। इसलिए हमने कहा पहले जान की परवाह करें, सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है हम लोगों की, सब लोगों को जो भी उनकी मकान टूटे हैं उनको बसाना, उनकी जो भी आ, आ, आ,
पहाड़ों में लगातार बारिश हो रही है। यहाँ कोसी नदी का जलस्तर बढ़ने से मोहान और ढिकुल क्षेत्र के कई रिजॉर्ट में पानी घुस गया है। पानी भरने के साथ इन रिसोर्टों में रुके पर्यटकों का वाहन भी पूरी तरह से जलमग्न हो गए हैं। पानी और परेशानी की वजह से सैलानी भी पूरी तरह से रिसोर्ट में कैद होने को मजबूर है। कॉर्बेट पार्क घूमने आए पर्यटकों का भी हाल काफी ज्यादा बुरा है। कई रिसोर्ट में कोसी नदी के पानी अंदर घुसने से रिसोर्ट की सामग्रियां भी नदी के साथ बह गई हैं। खराब हालत को देखते हुए प्रशासन भी लगातार अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। देश में गरीबों और असहाय लोगों की निरंतर मदद के लिए प्रसिद्ध हंस फाउंडेशन काम कर रही है। नरेंद्र नगर में हंस फाउंडेशन ने विकासखंड घनसाशी के भगवान बूढ़ा केदार धाम में माता मंगला के जन्मोत्सव पर रुद्राभिषेक करते हुए कार्यक्रम आयोजित किया। इस मौके पर माता मंगला के जन्म दिवस पर क्षेत्र में वृद्धजनों और विकलांगों को छाते और छड़ी बांटने का काम किया है। और इस अवसर पर टिहरी जनपद से हंस फाउंडेशन के संयोजक पूर्व जिला पंचायत सदस्य केदार बत्रवाल ने कहा कि पिछले कई सालों से संगठन क्षेत्रों में गरीब और असहाय लोगों की मदद करने में लगा हुआ है।
माता श्री मंगला जी संस्थापक हंस फाउंडेशन के जन्मोत्सव पर यहाँ पर रुद्राभिषेक और पूजन का कार्यक्रम संपन्न किया गया और सभी भक्तगणों ने और हंस फाउंडेशन के सदस्यों ने माता श्री मंगला जी की दीर्घायु की कामना।
सितारगंज क्षेत्र में हो रही मूसलाधार बारिश से क्षेत्र के कई गांव जलमग्न हो गए हैं। वहीं किसानों की धान की फसल भी जल भराव से खराब होने लगी है। नगर क्षेत्र के साथ साथ शक्ति फार्म क्षेत्र के कई गांवों में पानी तीन फीट से भी ऊपर तक भर गया है। वहीं बैगुल नदी की जलस्तर बढ़ने से उसके आसपास के गांवों में भी बाढ़ का खतरा बन गया है। लोगों का कहना है कि अगर बारिश नहीं रुकी तो बैगुल नदी के तट पर बंद और पुल टूट सकते हैं और इस बार प्रशासन की तरफ से नदी की सफाई नहीं कराई गई। दूसरी तरफ प्रशासन और पुलिस नाव की मदद से लोगों के घरों को सुरक्षित निकाल रही है। साथ ही प्रभावित लोगों के रहने की खाने की व्यवस्था भी की जा रही है।
हम जैसे बैगुल पुल पे हैं, यहाँ पे जलस्तर काफ़ी बढ़ा हुआ है। आप देख ही सकते हैं कि सिंचाई विभाग की टीम जो है वो बंधों को मजबूत करने में प्रयासरत है। हमारी कोशिश यही है कि जो भी आबादी वाले क्षेत्र हैं उनको जल भराव से और किसी भी आपदा से उनको बचाया जा सके। जहाँ तक बात है शक्ति फार्म की, शक्ति फार्म में जो आबादी वाले क्षेत्र हैं जिनमें जल भराव की स्थिति है, वहाँ से हम लोगों को सुरक्षित स्थानों पर शिफ्ट कर रहे हैं और उनके खान पान इत्यादि की व्यवस्था वहीं पे कराई जा रही है। नहीं, अभी तक इस तरह की कोई सूचना हमें प्राप्त नहीं हुई है। बस लोगों को सुरक्षित स्थानों पे हम प्रिकॉशनरी शिफ्ट करा रहे हैं।
और हमारे सात नंबर आठ नंबर में इतना पानी हुआ, बरसात के पानी, उससे लोग बहुत ही प्रभावित हुए हैं। इसके कारण हम उन वहाँ से इस जगह पे शिफ्ट कर रहे हैं। झारी गांव है, यहाँ इस जगह पे शिफ्ट कर रहे हैं, फिर भी यहाँ पर भी पानी भरा हुआ है। हमारे लिए एक यही स्थान रह गया है, इसीलिए हम लोग वहाँ से सारे जनप्रतिनिधि एक साथ जाके वहाँ से सबको लेके इस जगह पे हम लेके आ रहे हैं। झाड़ी गाँव, जहाँ जहाँ पे यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे पानी कितना भरा हुआ है, फिर भी हम लोग यही जगह है हमारे लिए।
सितारगंज क्षेत्रीय विधायक सौरभ बहुगुणा बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा कर वापस लौट रहे थे। लौटते समय ग्राम गोठा में सत्येंद्र नाम युवक ने विधायक की सुरक्षा में तैनात सुरक्षाकर्मी को गांव के युवक ने उस समय गाली गलौज कर हमला कर दिया, जिस समय क्षेत्रीय विधायक सौरभ बहुगुणा ग्राम गुरु नानक नगरी से वापस लौट रहे थे। भाई विधायक सौरभ बहुगुणा ने आरोपी युवक के खिलाफ सितारगंज कोतवाली में शिकायत कर कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। लगातार हो रही बरसात से बाढ़ग्रस्त क्षेत्र का दौरा कर रहे, वहीं पूर्व में भी क्षेत्र विधायक सौरभ बहुगुणा और भाजपा पार्टी के अन्य कार्यकर्ताओं नेताओं के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग किया था। आज भी क्षेत्र विधायक बाढ़ क्षेत्र के दौरे पर युवक ने सुरक्षा में तैनात सुरक्षाकर्मी अमित चौधरी के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग किया। युवक के हमले से सुरक्षा में तैनात सुरक्षाकर्मी के शरीर पर चोटें आई, जिसका इलाज अस्पताल में चल रहा है।
आइए और आइए अब नजर डालते हैं मध्य प्रदेश की कुछ खास खबरों पर। मंदसौर में भारी मात्रा में अफीम की खेती होती है। ऐसे में कुछ दिन पहले ही केंद्र सरकार अफीम नीति दो हज़ार इक्कीस बाईस जारी कर चुकी है, जिसके तहत अफीम किसानों को पट्टे वितरण कर करने का कार्य शुरू किया, जो तीस अक्टूबर तक चलेगा। शहर के अफीम गोदाम रोड स्थित बने केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो के कार्यालय पर किसानों को पट्टा वितरण का काम किया जा रहा है। किसान यहां की सुविधाओं और व्यवस्थाओं की तो तारीफ कर रहे हैं, लेकिन सालों से अफीम की खेती कर रहे कुछ किसानों को पट्टे कटने के डर से भी सता रहे हैं। किसानों की माने तो वो पिछले छब्बीस सालों से अफीम की खेती करते आ रहे हैं, लेकिन अभी तक सरकार ने उनकी तरफ सामान बदले जाने के सही दाम अभी नहीं मिल रहा है।
यहाँ मार्फिन के आधार पर पट्टे दिए जा रहे हैं, छः आरी से लगाकर दस आरी और बारह आरी,
अ, क्या मार्फिन का कितना नियम रखा गया है?
छः दो पॉइंट से ऊपर वाले के पट्टे दिया जा रहा है। ने पाँच नहीं नहीं चार दो के ऊपर वाले के पट्टे दिए जा रहे हैं और पाँच से ऊपर वाले के दस आरी है।
अच्छा,
अच्छा, नहीं छः से छः के समथिंग छः के करीब बारह आरी मिले।
अ, कुछ पट्टे कटे भी हैं पिछले साल वाले तो?
कुछ पट्टे चार के अंदर जो मार्फिन बैठी है उसके पट्टे कटे भी है।
मार्फिन के लिए तो सरकार ने क्या नियम बनाया है, ये तो पूरी जानकारी वो चार दशमलव दो रखी हुई है मार्फिन। इससे ऊपर वाले को दे रहे हैं, नीचे वाले को तो चिरा नहीं लगाने दे रहे।
अच्छा, तो पिछली बार आपके क्या मार्फिन बैठी थी?
पिछले साल पाँच दशमलव नौ सौ छिहत्तर पॉइंट थे और वही बीज है, वही खेत है, वही कुआं है, वही ट्यूबवेल है, जो भी है साधन वो को वही है।
अच्छा।
prime tv की खास खबरों में बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।